हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टू माई चैनल आज हम टीशू वेपर होल्डर बनाएंगे एक मोबाइल फोन के डब्बे से इसके लिए हम क्या करेंगे? कि डब्बे का जो कवर है उसके उपर वाले पार्ट में हम एक होल बना लेंगे जिससे कि हमारा टीशू वेपर बाहर निकल सके इसके लिए सबसे अच्छा ट्रेक मैंने ये किया कि स्केल का जितना पूरा डायमिटर है चारो साइट से उतने एरिया को हटा के बीच में जो स्पेस बच रहा था उसको मैंने काट के निकाल दिया इसको rectangular shape में भी कट कर सकते हैं पर मैंने oval shape में इसको कट किया है कट करने में थोड़ा मुश्किल होगा blade से कट करेंगे और उसके बाद अगर आपके पास thermacol कटा रतो से easily कट जाएगा नहीं तो blade से काटने में थोड़ी मुश्किल आएगी पर कट जाएगा देखें होंगे आप लोग मैंने काटा है उसके बाद क्या करेंगे कि newspaper की pieces लेके इसके ages को even कर देंगे अभी थोड़ा खुदुरा सा rough सा हो गया है इसके इनके ages जिससरे tissue paper निकलेंगे तो first जाएंगे इसलिए इनके ages को पहले हम smooth कर देंगे इसके लिए favicol में पानी mix करके newspaper को छोटे-छोटे pieces में कट करके इसके उपर से लगाते जाएंगे और उपर से वो जो liquid बनाए हैं पानी और favicol का वो लगाते जाएंगे जिससे कि ये आप देख रहे होंगे बहुत easily आसानी से ये बनते जा रहा है और हम सूखने के बाद देखेंगे विल्कुल soft आसानी से मतलब इसे कुछ भी रखें तो आसानी से निकल सके ऐसा बन गया है इसका ये cutting आप देख रहे होंगे कि चारो साइट से मैंने इसे पूरी तरीके से अच्छे से लगा लिया है कहीं पर भी खाली नहीं है इवन दो-दो बार मैंने newspaper को एकी जगे पर paste कर दिया है जिससे ये उखडे न और आसानी से स्मूध हो जाए फिर इसको सुखा लेंगे अच्छे से आप देख रहे होंगे ये perfect बिल्कुल cutting बन गया है अब इसको हम color कर लेंगे मैंने इसे navy blue से color किया है क्योंकि थोड़ा dark color रहेगा तो white tissue पर रखने में अच्छा लगेगा तो इसे evenly अच्छे से पूरे चारों side को color कर लेंगे नीचे वाले को color करने की कोई ज़रोत नहीं है क्योंकि इसका कोई भी face हमें front पे नहीं दिखेगा only उपर का cover ही दिखेगा तो एक बार करने पे color थोड़ा light लग रहा था तो मैंने double coat कर लिया है और जहाँ newspaper है वहाँ थोड़ा dark दिखेगा इसलिए उपर वाले side को अच्छे से evenly color कर लेंगे color करने के बाद light वाला part होता है और जो dark gray color का part होता है दोनों को आपस में बहुत अच्छी तरीके से mix कर लेंगे उसके बाद इसको थोड़ा थोड़ा लेके मैंने दो strips बना लिये हैं even quantity में लेके उसके बाद मैंने इसको चोटी के आकार में बना लिया है fold कर करके अब मैं इसको जो oval shape का cutting की होई इसके चारो side लगाऊंगी जिससे देखने में थोड़ा अच्छा look लगे ऐसा ना लगे कि कैसे cut दिया है इसको करने के बाद आप देख रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है इसको करने के बाद मैं flower बनाऊंगी आपको अपने according कोई भी डिजाइन उपर बना सकते हैं नहीं तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं only color से कोई डिजाइन बना सकते हैं या mirror भी लगा सकते हैं वो आपकी choice है आपकी अपनी creativity कितना दिखाई है इसमें आप देख रहे होंगे बिल्कुल लगी नहीं रहा है कि mobile का box ऐसा लग रहा है कि लकडी का डबबा है जिसको paint किया गया है और इसमें easily एक packet पूरा tissue paper आ जाएगा इससे हम अपने dining table या kitchen कहीं पे भी रख सकते हैं ऐसे tissue paper रखने में एक साथ कई सारा निकल जाता है तो ये अगर हम tissue paper holder बना के रखते हैं तो हमारे लिए बहुत easy होता है निकालना और use करना इसलिए आप आसानी सही अपने घर में बना सकते हैं और बहुत useful सा चीज है तो आप लोग जरूर इससे try करें और comment में बताएं कि आपको ये कैसा लगा tissue paper holder और आपने try किया तो क्या different क्या changes लाएं आप अपने में और comment करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है और किस topic से वीडियो चाहिए किस topic से आपको जादा वीडियो चाहिए या फिर वीडियो में कोई मतलब कुछ विकार लग रहा है तो वो बताई है अच्छा लग रहा है तो वो बताई है और अब देखे है मैंने flower बना दिया और leaf बना दिया flower बना frustrating day इसके बाद हम इसको color कर लेंगे यह तो ऐसे भी बहुत अच्छा लग रहा है पर color कर लेंगे color करने पर और शुंदर लगेगा अब कलर करते समय थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि अच्छे तरीके से सूख जाए उसके बाद कलर करें मैंने लीफ में थोड़ा पैंसल से टेक्स्चर बना दिया है लीफ जैसा तो आप देख रहा हूंगे कलर करने के बाद लीफ ओर इसनल लीफ जैसा लुक आ रहा है और कलर कॉम्बिनिशन थोड़ा ध्यान रखेंगे मैंने ब्लू किया है इसलिए फ्लावर को मैं यलू कलर से कलर करूंगी और इसके बॉर्डर को मैं पिंक कलर से कलर करूंगी जिससे यह काफी प्यारा लगेगा हमें कोई भी चीज बनाने में कलर तो अपन चीज हो जाता है हमारे कलर चॉइस से और अच्छे से कलर करेंगे क्योंकि मैंने लीफ प्लावर के पेस्टल्स को थोड़ा तिर्चा बनाया है तो अच्छे से करेंगे जिससे नीचे नीचे वाइट न दिखें और इसके बॉर्डर को पिंक कर देंगे और इस पे अब अल्मोस्ट ये तयार है आप देख रहे होंगे कितना जादा प्यारा लग रहा है और ये कितने यूसफुल है हमारे लिए टीशू पेपर होल्डर और प्लीज आप चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजे वीडियो को लाइक जरूर कीजे अगर आपको मेरा कंटेंट अच अब इसी के साथ आप इसका फाइनल व्यू देखेंगे ये पिंक कलर का देख रहा हूंगे वाटर बनाया है मैंने इस पर आप क्लीटर भी लगा सकते हैं और मुझे तो ऐसा ही एचा लग रहा था इसलिए मैंने ऐसा ही छोड़ दिया पर हाँ वार्निस जरूर अपलाई कर आप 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 लिए कितना प्यारा लग रहा है यह तीशु पेपर होल्डर आप बहुत जादने चैस के ने निकालने में भी यह यह बहुत जाद है आप बस ऊपर का एक स्लाइस एक को टच कीजे और उठा के ले जीजे और आप इसे आसानी से यूज कर सकते हैं यहाप मैंने भी एक साथ डाल दिया इसलिए ऐसा हो गया नहीं तो आप थोड़ा साइन में गैप करके डालेंगे तो इसली निकल जाएगा देख रहे होंगे कित ना प्यारा लग रहा है तो इसी के साथ थैंक यू सो मच आप वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सस्क्राइब करें थैंक